तो कल 14 तारीख है और मकर संक्रांति है और कल बहुत कुछ जो खबरें होंगी कल दिन में, बहुत ऐसी खबरें आएंगी कि ये तमाम नेता किधर जा रहे हैं। शायद कल ये नेता जो हैं यानी swami prasad maurya से लेकर के और 14 तारीख को ये आज तक की जो 14 सूची है जिन लोगों ने इस्तीफा दे दिया है, और जैसा शरद पवार ने कहा और बाकी नेताओं ने कहा है कि ये फहरिस्त लंबी है, यानी कि और भी लोगों के इस्तीफे आएंगे, तो इस पर तो नज़र बनी रहेगी। लेकिन swami prasad maurya ने हिलाकर रख दिया है, सूत्रधार कह सकते हैं swami prasad maurya को। क्या कहेंगे अमित मौर्य जी?
जी राजीव जी, मैं आपको बताना चाहता हूं कि पहले मैं 2017 में जाना चाहता हूं कि keshav prasad maurya के चेहरे पर चुनाव लड़ा गया। उसके बाद बहुजन समाज पार्टी छोड़कर swami prasad maurya आए, धर्म सिंह सैनी आए, दारा सिंह चौहान आए। तो और कई कई जनसभाओं में नरेंद्र modi ने कहा कि पिछड़े समाज का ही मुख्यमंत्री होगा उत्तर प्रदेश का। उसके बाद अनुप्रिया पटेल भी आई। तो जितनी भी ओबीसी जातियां जो 2017 से पहले भाजपा से बिदक गई थी, वो सारे के सारे एक प्लेटफॉर्म पर आ गए। उनको लगा कि नहीं, पिछड़े समाज का ही मुख्यमंत्री होगा। क्योंकि भाजपा और आरएसएस पूरी तरह मनुवाद को फॉलो करती है, वो कभी भी नहीं चाहती कि शूद्र शासन करे। तो ऊपर से योगी जी को बिठा दिया गया। उस समय तो केशव जी का बहुत बीपी बढ़ गया, दिल्ली चले गए, एडमिट भी थे 2-4 दिन, हालत बहुत खराब हो गई थी, दिल के अरमा आंसुओं में बह गए। और चार साल 5 साल पूरी गवर्नमेंट पर केशव मौर्य के हमेशा पर कतरने का काम किया गया। उनके जितने भी फाइलें टेंडर की जाती थी, उनका विशेष सुपरविजन पंचम तले कुछ अधिकारी किया करते थे। और जिस हिसाब से भारतीय जनता पार्टी ने रिजर्वेशन से खिलवाड़ किया तमाम भर्तियों में, ओबीसी के लिए not suitable candidate और ईडब्ल्यूएस के लिए कैंडिडेट उनको मिल जाते थे। तो आरक्षण पर जो कुठाराघात किया है, तो पिछले समाज के जितने भी पढ़े लिखे युवा वर्ग के हैं, जो आरक्षण को समझते हैं, जो समझते हैं उनका हक अधिकार क्या है, लोग ये समझते हैं कि आरक्षण मतलब नौकरी का मामला है। नहीं, आरक्षण भागीदारी का मामला है। आरक्षण आपकी भागीदारी को रक्षित करता है। आरक्षण केवल नौकरी का मामला नहीं है। और जिस हिसाब से पिछड़ों दलितों के साथ नौकरियों में छेड़छाड़ किया गया, अभी आप शिक्षक भर्ती का देख रहे हैं मामला, उसमें ओबीसी कोटा का 6000 से ऊपर होना चाहिए, उसको भी मात्र 3% के हिसाब से किया। तो हमेशा दलितों और पिछड़ों के लिए मौत का कुआं है भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस। और जब से आरक्षण लागू हुआ, आरएसएस और भाजपा को हमेशा पेट में दर्द हुआ कि समाज के पिछड़े तबके के लोग जो समाज के मुख्य धारा से कटे रहे, वो सरकारी सेवाओं में आए और अपने समाज और अपने को स्टेब्लिश किया। और swami prasad maurya कांसी राम जी के साथ काम किए, धर्म सिंह सैनी और जितने भी नेता बीएसपी से आए हैं समाजवादी पार्टी में, चाहे दद्दू प्रसाद हो, कमलाकांत गौतम हो, तो अब akhilesh yadav में इतनी ज्यादा परिपक्वता आ गई है पिछली गवर्नमेंट के बाद, वो अंबेडकर को समझे। जब उनके बंगले को गंगा जल से धुला तो उनको शूद्र होने का एहसास हुआ कि नहीं, मैं भी शूद्र हूं। तो और रही बात swami prasad maurya की, swami prasad maurya मौर्य समाज के सर्वमान्य नेता है। समाज केशव मौर्य को नेता नहीं मानता। केशव मौर्य शुरू से ही आरएसएस के साथ ये जुड़े रहे और आरएसएस और बीजेपी कभी भी पिछड़ों का भला नहीं कर सकते। आरएसएस में भाजपा में जितने भी पिछड़े वर्ग के नेता आज भी हैं, वो समझ लीजिए समाज के दुश्मन है और हरे घास में हरे रंग के सर्प के समान है वो। और अब आते हैं swami prasad maurya, धर्म सिंह सैनी, दारा सिंह चौहान, जो आदमी ये लोग भाजपा में आए क्यों? जब 2017 में बसपा से किनारा किया तो akhilesh yadav की सरकार में भी अंतिम समय में काफी उथल पुथल रहा। तो उस समय चूंकि इनको राजनीति करनी है तो उस समय ये भाजपा में गए और भाजपा ये समझाने में सफल रह गई कि समाजवादी पार्टी का मतलब पिछड़े का मतलब केवल यादव, केवल यादववाद होता है और मौर्य, पटेल, राजभर, विश्वकर्मा का कोई सम्मान नहीं है। ये बात वो समझाने में सफल रही। और पिछली सरकारों में ऐसा जरूर, इस बात को मैं भी स्वीकार करता हूं कि नहीं, यादववाद होता था, लेकिन अब जो है नई हवा है, नई सपा है, नारा है akhilesh yadav का। तो इस बार कोई ऐसा नहीं। आज एक विधायक फोन किया, चकिया से भाजपा के विधायक हैं, नाम मैं नहीं लूंगा, तो उन्होंने कहा क्या यादवों की लाठी पर मौर्य सवारी करेगा? उनके कहने का मतलब है कि अगर या अखिलेश की सरकार आएगी तो यादव लाठी निकाल के बैकवर्डों को पीटेंगे, उत्पात मचाएंगे, तो क्या मौर्य समाज इसको स्वीकार करेगा? हमने कहा ऐसा कुछ भी नहीं है और ऐसा कोई बात नहीं है और आप जो सोच रहे हैं ऐसी कोई बात नहीं है, पूरा पिछड़े वर्ग के लोग। और अब ये धीरे धीरे akhilesh yadav दलितों, पिछड़ों, अल्पसंख्यकों के सर्वमान्य नेता के रूप में आगे आ रहे हैं। और मैं आपसे बता दूं कि अभी जैसे आपने शुरुआती इंट्रो में कहा कि तृणमूल कांग्रेस के जब नेता तृणमूल कांग्रेस में बीजेपी घात लगाकर अपने पार्टी में शामिल करा रही थी तो लोग कहते अमित शाह का मास्टर स्ट्रोक है, अमित शाह का मास्टर स्ट्रोक है। अब वही जो है बीजेपी से लोग सपा में आ रहे हैं तो उनको दल बदलू कह रहे हैं। ये akhilesh yadav का मास्टर स्ट्रोक क्यों नहीं हो सकता? जब भारतीय जनता पार्टी के लिए अमित शाह चाणक्य कहते हैं मास्टर स्ट्रोक है बीजेपी का, तो वही चीज तो हो रहा है। तो akhilesh yadav का भी मास्टर स्ट्रोक है। अभी और देखते जाइए, अभी बहुत कुछ सामने आएगा, बहुत कुछ बदलेगा। अभी तो बहुत नेता छोड़ के भागेंगे। अभी टिकटों का जो हिसाब से बीजेपी में बंटवारा होगा, हाँ, लेकिन यह है कि स्वामी प्रसाद ने कई विधायकों को जीवन दान दे दिया। जो ये कयास लगाए जा रहे थे कि नहीं 100-150 विधायकों को टिकट कटेंगे, अब उनमें कम से कम मैं समझता हूं बहुत कम ही ऐसे विधायक हैं जिनके टिकट कटेंगे, क्योंकि भाजपा कहीं ना कहीं बहुत पूरी तरह से बैकफुट पे है। और मैं आपको बता दूं कि बाबू सिंह कुशवाहा की जब मौर्य समाज की बात हो रही है तो बाबू सिंह कुशवाहा का भी उत्तर प्रदेश की राजनीति में एक दखल रहा। उन्होंने बहुजन समाज पार्टी के सरकार के दौरान बहुत मौर्याओं को नौकरी में दी, तमाम 40 से 50 लाल बत्तियां जिला पंचायत मौर्याओं को बिठाया। लेकिन मैं कल आपको बताऊं, कल बाबू सिंह कुशवाहा के धर्मेंद्र प्रधान के साथ बैठक हुई दिल्ली में, तो चूंकि ये सीबीआई से कंडीशनल बेल, सीबीआई वाले मामले में बेल पर हैं, तो इनको स्पष्ट कहा गया कि आप पूरे उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़िए और मौर्याओं को टिकट दीजिए। हर विधानसभा में पिछली बार ये लड़े थे तो 5000, 7000, 8000 वोट ये इनको पार्टी को मिला था। तो ये इनका ये भी जैसे बीजेपी की ये बी टीम ओवैसी है, तो ये एक नया सी टीम आ रही है, बाबू सिंह कुशवाहा। ये अकेले लड़ेंगे तो ये भी सोच रहे हैं कि मौर्याओं का ध्रुवीकरण होगा, ऐसा कुछ नहीं है। पढ़ा लिखा जो भी मौर्य है वो समझदार है, वो अपने हक अधिकार की बात जानता है। और जिस हिसाब से पिछड़ों के हक हकूक पर भारतीय जनता पार्टी लगातार डाका डालने का प्रयास कर रही है, और 2022 का जो जनता को मौका मिला है अपनी बात को पिछड़ों को अपनी संबलता दिखाने के लिए, वो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ वोटिंग करके और अपने हक अधिकार के लिए समाजवादी पार्टी के साथ जाएगी, और इसमें कोई दो राय नहीं है।
बहुत सारी बातें आप रख रहे हैं।